कुछ करके दिखाना था, वरना वही फ्यूचर मेरे लिए वेट कर रहा था जो मेरी दीदी और भाभियों का था। मैं छोटे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में गई, वहाँ मैंने खुद टीचर्स का इंटरव्यू लिया, आप क्या पढ़ाएंगे, कैसे पढ़ाएंगे, कितनी देर पढ़ाएंगे। एक्चुअली मैं यूपीएससी में मेंस ही है जो सबसे बड़ी चिड़िया है, जिसे मैंने हल्के में ले लिया। मेरे अंदर से आवाज़ आती रही, सर्कल्स चेंज करो, कुछ सर्कल्स तुमने गलत लगाए हैं, उन्हें चेंज करो, चेंज करो। इतना प्रेशर हो गया, मुझे अभी भी महसूस होता है जैसे किसी ने मेरा हाथ पकड़ के उन सर्कल्स को चेंज करवाया। हर ख्वाब कर देगी पूरा एक गहरी सच्ची पुकार, और फिर ज़िंदगी तोहफे देते ना थकेगी, तुम चाहो थक जाओ पाकर तोहफे हज़ार। दोस्तों, मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं यहाँ josh talks पे आऊँगी अपनी बात कहने के लिए, और आज यहाँ खड़े होकर मुझे बहुत ही अच्छा महसूस हो रहा है। अपनी यूपीएससी की और अपनी पूरी लाइफ की जर्नी मुझे याद आ रही है, जिसे मैं आज शेयर करना चाहूँगी। हेलो, मेरा नाम है डॉक्टर promila gupta। मैं 2006 बैच ias officer हूँ। 2006 से लेकर आज 2023 तक इतने साल हो गए और मेरी जर्नी मुझे लगता है कि आज भी कहीं ना कहीं रेलिवेंट है। बहुत सारी ऐसी बातें मैं आपसे शेयर करूँगी जो कहीं ना कहीं आपसे भी रिलेट कर पाएंगी, और आप ये सोच रहे होंगे कि आज इतने सालों बाद मुझे ये बताने की क्या ज़रूरत पड़ी, तो उसका भी एक बहुत अच्छा मेरे पास जवाब होगा कि हर उम्र में ग्रो करते रहना चाहिए। ये भी मैंने पिछले कुछ सालों में ही सीखा है। सिविल सर्विसेज क्वालिफाई करने के बाद तो लगता है कि बस अब हमें सब कुछ मिल गया, क्योंकि सोसाइटी में एक इतनी अच्छी पोजीशन मिल गई, एक सिक्योर्ड जॉब मिल गई, अब इससे ज़्यादा और किसी को क्या चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं है, ग्रो करते रहना, आगे बढ़ते रहना, यही ज़िंदगी है। इसी में आपकी पर्सनालिटी भी बनी रहती है और इसी में आपकी ज़िंदगी आपको नए नए तोहफे भी ला कर देती रहती है। तो दोस्तों, अपनी जर्नी स्टार्ट करने से पहले मैं थोड़ा अपने बारे में बता देती हूँ। मैं पंजाब के एक छोटे से टाउन मंडी गोबिंदगढ़ से बिलोंग करती हूँ। वैसे तो यहाँ पर लोग अच्छे हैं, वेल ऑफ हैं, लेकिन पढ़ाई का कोई नामो निशान नहीं है, क्योंकि जहाँ पर सब कुछ होता है वहाँ कहीं ना कहीं पढ़ाई बैकग्राउंड में रह जाती है। तो मैं जिस फैमिली से बिलोंग करती हूँ, राजस्थान का एक मारवाड़ी परिवार, वहाँ पर भी कोई पढ़ा लिखा नहीं था। हाँ, कह सकते हैं कि पढ़ा लिखा नहीं था इन रियल टर्म्स। मैं ही थी जो एमए करने के लिए बाहर निकली थी पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला, और वहीं मुझे पता चला कि यूपीएससी भी एक चीज़ है, आईएएस भी कोई इतना बड़ा एग्ज़ाम है जिसे पास करके आपकी पूरी ज़िंदगी बहुत अच्छी हो सकती है, सेटल हो सकती है। बस मैंने सोचा कि चलो मैं भी इसको ट्राई करूँगी कभी अगर मौका मिला तो। ये नहीं पता था कि वो मौका बहुत जल्दी मिलने वाला है। तो हुआ यूँ कि जब मैं एमए कर रही थी, एमए फर्स्ट ईयर में हमारे एक जूनियर यूपीएससी की तैयारी कर रहे थे। उन दिनों आईएएस वर्ड ही चलता था, आईएएस की तैयारी कर रहे थे और उसके लिए सबके दिल में बहुत ही इज्जत थी। अभी वो कुछ बने नहीं थे, बस तैयारी ही कर रहे थे, फिर भी बहुत रिस्पेक्ट थी। तो उसे देखकर मुझे भी लगा कि मैं भी कुछ ऐसा करूं कि मेरी भी रिस्पेक्ट हो।
और जब घर में देखा कि शादी का माहौल बन रहा है, मेरे लिए लड़का देखा जा रहा है, तब मुझे लगा अब एक आईएएस ही है जो मुझे बचा सकता है। मैंने अपने पिता को कन्विंस किया कि मुझे एक साल और दें, अभी मेरी शादी की जल्दी ना करें। तो उन्होंने कहा कि तुम करना क्या चाहती हो? मैंने कहा कि मैं आईएएस बनना चाहती हूँ। <laughs> पापा बहुत खुश हो गए सुन के, उन्हें लगा कोई घर में इतना बड़ा सोच भी रहा है, ये भी बहुत बड़ी बात है। तो उन्होंने कहा ठीक है, मैं एक साल तुम्हें दूंगा, लेकिन तुम्हें उस एक साल में कुछ करके दिखाना होगा। अब जिस इंसान ने आईएएस के वर्ड को ही पहली बार सुना हो, यूपीएससी किस चिड़िया का नाम है ठीक से जाना ना हो, उसने जोश जोश में हाँ मैं एक साल में आपको करके दिखाऊंगी। और बस अगले दिन से मैं तैयारी में जुट गई। मोटी मोटी किताबें ले आई प्रीलिम्स के लिए। जनवरी 2002 की बात है, मई 2002 का प्रीलिम टारगेट किया कि इसी को क्वालिफाई करेंगे और नाम रोशन करेंगे। लेकिन चार महीने में कोई यूपीएससी की तैयारी करके उसे क्वालिफाई बिल्कुल नहीं कर सकता। ये बात मुझे समझ आ रही थी, पर फिर भी जोश बहुत था। मुझे लगता है कि मेरा ये जोश ही था कि आज मैं यहाँ josh talks में खड़ी हूँ। मैंने तैयारी बहुत की, पापा ने भी देखा कि ये लड़की तो बहुत मेहनत कर रही है, दिन रात एक के बाद एक सब्जेक्ट मैं रिवाइज करती रही, पढ़ती रही, समझती रही। मुझे पढ़ने में बहुत मज़ा आ रहा था। मैंने रियलाइज़ किया कि मैं सच में नॉलेज चाहती थी, सच में जानना चाहती थी कि दुनिया में हर जगह क्या हो रहा है, हर सब्जेक्ट की एक इन्फॉर्मेशन चाहती थी। तो कहीं ना कहीं वो इच्छा भी मेरी पूरी हो रही थी। और जब मेरा प्रीलिम हुआ तो नेचुरली वो तो क्वालिफाई नहीं होना था, क्योंकि वो बहुत वास्ट एग्ज़ाम है, दो चार महीने की पढ़ाई में शायद वो नहीं हो सकता है। लेकिन पापा को मेरी लगन और मेरी काबिलियत पर भरोसा हो गया, तो उन्होंने कहा कि ठीक है, तुम्हें एक साल और देंगे, तुम करके दिखाओ। मैं दिल से चाहता हूँ कि मेरा कोई बच्चा किसी ऊंची नौकरी में जाए, कुछ करके दिखाए खानदान में। अब आप सबको लग रहा होगा कि मेरी जर्नी तो बहुत आसान रही, पापा आराम से मान गए, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। यूपीएससी और सोसाइटी सबके लिए वही हैं जो हैं। तो यूपीएससी के जो चैलेंजेस थे वो तो अब मेरे को फेस करने ही थे। सोसाइटी का बीइंग गर्ल उस समय में उसका जो प्रेशर था वो भी कम नहीं था, क्योंकि मेरे सभी कज़न्स की, दीदियों की, भाभियों की <laughs> सब तो शादी करके घर में आराम से सेटल थे, एक मैं ही थी जो स्ट्रगल के रास्ते पे चल पड़ी थी। तो मैंने ये सोचा कि अब करना है तो करना ही है, करके तो दिखाना ही है। लेकिन मुझे सच में उस समय तक आइडिया नहीं था कि ये चैलेंज कितना बड़ा होने वाला है। मैं पटियाला में शर्मा सर की क्लासेस में जाने लगी, वहाँ से मैंने प्रीलिम्स की तैयारी शुरू करने लगी। लेकिन बहुत सारे महीने पढ़ने के बाद फिर मुझे डाउट आने लगा। मुझे लगा कि मैं ये कर भी पाऊंगी, ये क्या पंगा ले लिया मैंने, मेरे साथ की लड़कियों की शादियां हो गई हैं, दे ऑल आर हैप्पी, मेरे को अचानक से क्या हुआ जो मैं यूपीएससी के ख्वाब देखने लगी। और वहीं मैं डिस्करेज हुई। मैंने अपने आप से बात की कि क्या मुझे इसे करना चाहिए कि छोड़ देना चाहिए।
तब चमत्कार हुआ, मेरे अंदर से आवाज़ आई कि तुम्हें अगला अटैम्प्ट देना है, पूरे दिल से देना है, ज़्यादा सोचना नहीं है कि कोई क्या सोच रहा है, किसी के साथ क्या हो रहा है, अपने गोल पर फोकस रहना है। और उस दिन के बाद से चमत्कार ये हुआ कि मैं जो भी पढ़ती थी मुझे याद रहने लगा। मुझे कॉन्फिडेंस आया कि प्रीलिम मैं कर लूँगी। अभी तो मेरी मंजिल केवल प्रीलिम ही थी, अभी उसके आगे के पहाड़ मुझे ज़्यादा पता नहीं थे। तो बहुत मेहनत करके प्रीलिम मैंने कर लिया और उस प्रीलिम ने मुझे बहुत ज़्यादा एनकरेज भी दिया। प्रीलिम के उस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करके मुझे बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ महसूस हुई। मुझे लगा मेंस तो मैं बड़े आराम से कर सकती हूँ। वहीं मैं गलत थी। एक्चुअली मैं यूपीएससी में मेंस ही है जो सबसे बड़ी चिड़िया है, जिसे मैंने हल्के में ले लिया। पटियाला में रहकर मैं तैयारी तो करती रही, लेकिन शायद ओवर कॉन्फिडेंस के चलते बहुत अच्छी तैयारी नहीं कर पाई और बस उसे क्वालिफाई नहीं कर पाई। तब मुझे लगा दिल्ली जाना होगा, ऐसे तो बात नहीं बनेगी। जितनी भी कोचिंग मैं पटियाला से ले रही हूँ वो प्रीलिम तक के लिए तो ठीक है, लेकिन मेंस को सीखने के लिए मुझे दिल्ली के किसी अच्छे कोचिंग इंस्टीट्यूट में जाना होगा। मेरे पापा मेरे साथ थे, उन्होंने कहा तुम जाओ, घबराओ मत। ऑल्दो मैं कहीं ना कहीं हिम्मत हार रही थी, अभी तक मेरे मन में यही चल रहा था कि मुझे इसको करने की ज़रूरत भी है, क्या ज़रूरत है, अच्छी भली लाइफ तो है जैसे सब लड़कियों की होती है, उसी लाइफ को चुनने में क्या दिक्कत है। तो इस तरह का प्रेशर शायद सोसाइटी की वजह से ही था, जो मेरे आसपास एनवायरनमेंट था जिसमें पढ़ाई की कोई वैल्यू नहीं थी, कोई उसको समझ ही नहीं पा रहा था जो मैं कर रही थी, शायद उसकी वजह से था। ऐसे में मेरी दीदी, उन्होंने मुझे बहुत इनकरेज किया। उन्होंने मुझे समझाया कि इतनी बड़ी ज़िंदगी में केवल दो साल ही तो और हैं, तुम दे दो, दो और अटैम्प्ट बचे हुए हैं, उन्हें पूरी ईमानदारी से निभा लो, फिर भी नहीं होगा तो जो बाकी सब कर रहे हैं वो तो तुम कर ही लोगी। मुझे उनकी बात ठीक लगी। मैं दिल्ली आई, पर दिल्ली आते ही जो स्ट्रगल स्टार्ट हुआ, कुछ भी नहीं पता था किस कोचिंग इंस्टीट्यूट में जाएं। आज जितने कोचिंग इंस्टीट्यूट तो उस समय खैर नहीं थे, लेकिन जितने भी थे वो भी बहुत कंफ्यूजिंग थे। ये नहीं समझ आ रहा था कि कौन सा कोचिंग इंस्टीट्यूट मुझे अच्छे से पढ़ा पाएगा, मुझे मेंस की सही गाइडेंस दे पाएगा। तो जो आजकल के एस्पायरेंट्स के साथ होता है, समझ नहीं पाते हैं कहाँ जाएं, उन्हें मैं ये बताना चाहूँगी कि आपको बड़े नाम के चक्कर में नहीं जाना है, क्योंकि मैंने देखा है बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट्स बहुत सपने बेच रहे हैं और सच्चाई से कहीं ना कहीं बहुत दूर हैं। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। मैंने दिल्ली के, साउथ दिल्ली के एक बड़े इंस्टीट्यूट में पैसे जमा करा दिए, क्योंकि वो लोग फीस पहले ही लेते हैं, बट वो सारे पैसे मेरे वेस्ट हुए। मैं समझ गई कि मेरा यहाँ टाइम वेस्ट होगा, मेंस के लिए सिर्फ चार पाँच महीने का वक्त है, उसे मैं वेस्ट नहीं कर सकती। फिर मैं छोटे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में गई, वहाँ मैंने खुद टीचर्स का इंटरव्यू लिया, आप क्या पढ़ाएंगे, कैसे पढ़ाएंगे, कितनी देर पढ़ाएंगे, इस सब्जेक्ट को कवर करवाएंगे कि नहीं करवाएंगे। वहाँ मैंने समझा कि छोटे लोग ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। तो बेरसराय के एक छोटे से कोचिंग इंस्टीट्यूट से मैंने अपनी मेंस की और एसे की तैयारी करी।
और वहीं से मुझे रिजल्ट भी मिला। दिन रात पढ़ाई करके कुछ चौदह से सोलह घंटे तक कई बार मैं पढ़ लेती थी, क्योंकि लगता था कि थोड़े ही दिन बचे हैं, सिलेबस ख़त्म करना है। दिन भर तो कोचिंग में और इंस्टीट्यूट्स में गाइडेंस में निकलता था, रात पढ़ाई में निकलती थी। पाँच बजे के आसपास जब मैं सोती थी, दस बजे उठकर साढ़े दस फिर से अपनी क्लास में बैठी होती थी। बाल किधर जा रहे हैं, शक्ल किधर जा रही है, बॉडी किधर जा रही है, ज़्यादा परवाह नहीं थी, कुछ करके दिखाना था, वरना वही फ्यूचर मेरे लिए वेट कर रहा था जो मेरी दीदी और भाभियों का था, वो मुझे नहीं चाहिए था। इतना डिटर्मिनेशन था तो मेंस हो ही गया। और मैं सबको ये बताना चाहूँगी कि इतने डिटर्मिनेशन के आगे तो भगवान आपकी सहायता करते ही करते हैं। मेरे साथ पेपर में भी चमत्कार हुए। मैं अपना आई कार्ड लेके जाना भूल गई, लेकिन यूपीएससी में जहाँ मेरा पेपर हो रहा था वहाँ एक बहुत अच्छे अधिकारी ने मेरी हालत देखी कि ये इतना रो रही हैं कि इनको अंदर एंट्री नहीं मिल पाएगी बिकॉज ये आई कार्ड अपना भूल आई हैं। तो मैंने कहा कि सर मैं आपको कल आके दिखा दूंगी। मैंने उस इंसान की शक्ल भी नहीं देखी, लेकिन आज भी मैं दिल से उनके लिए थैंकफुल हूँ। उन्होंने मुझे अलाउ किया, मैंने अपना पेपर दिया और उस पेपर के बाद आज मैं आपके सामने खड़ी हूँ। थर्ड अटैम्प्ट में मेरा मेंस तो हुआ, इंटरव्यू भी बहुत अच्छा हुआ, लेकिन फाइनल लिस्ट में मेरा नाम नहीं था। वो बहुत शैटरिंग मोमेंट था। चार दिन के बाद अब आखिरी अटैम्प्ट का प्रीलिम था। मुझे देना है या एक साल और वेट करना है, क्योंकि अगर प्रीलिम ही नहीं होगा तो सारी कहानी ही ख़त्म हो जाती। यूपीएससी की सारी जर्नी, सारे ख्वाब, इतनी मेहनत सब वेस्ट हो जाती। और अक्सर ऐसा ही होता है, हम लोग जल्दबाजी में सारे अटैम्प्ट्स लेते रहते हैं, बहुत ज़्यादा सोचते नहीं हैं और बाद में हमें लगता है कि टाइम वेस्ट हो गया। फिर लेकिन मेरी स्थिति ऐसी थी कि मैं वेट नहीं कर सकती थी। सोसाइटी का प्रेशर, लड़की होने का प्रेशर कि शादी भी नहीं हो रही है, कुछ बन भी नहीं पा रही है, तो अब इसका होगा क्या? मैं उस कन्फ्यूजन में और ज़्यादा समय शायद बिताने की हालत में नहीं थी, इसलिए मैंने चार दिन बाद जाके प्रीलिम दिया। बट मुझे कॉन्फिडेंस था कि मैं कर लूँगी, क्योंकि प्रीलिम की गेम को मैं समझ गई थी और उसकी तैयारी बहुत भरपूर थी। वो बात अलग है, कुदरत वहाँ भी आई मेरी हेल्प करने के लिए। तो दोस्तों, जब आपके दिल की मंशा सच्ची होगी, पूरी कायनात आपके लिए साजिश तो करती ही है। प्रीलिम्स का पेपर देखकर मैं पंद्रह मिनट पहले ही फ्री होकर बैठ गई, लेकिन मेरे अंदर से आवाज़ आती रही, सर्कल्स चेंज करो, कुछ सर्कल्स तुमने गलत लगाए हैं, उन्हें चेंज करो, चेंज करो। इतना प्रेशर हो गया, मुझे अभी भी महसूस होता है जैसे किसी ने मेरा हाथ पकड़ के उन सर्कल्स को चेंज करवाया। और जब मैंने बाहर आके उन सर्कल्स को चेक किया तो मैंने सारे गलत जवाब सही करे थे, जिसकी वजह से मेरा प्रीलिम्स हुआ। मेंस के दौरान फिर वही स्ट्रगल था, बहुत पढ़ाई थी, लेकिन कर लिया। ऑल्दो मैं हिम्मत कहीं ना कहीं हारी बैठी थी, मुझे लगा कि कुछ भी मेरा हुआ नहीं है, चारों अटैम्प्ट्स ख़त्म हो गए हैं। तो मैं अपनी एक फ्रेंड के पास गई कि अब मैं क्या कर सकती हूँ, क्या फिर से मेरी शादी ही होनी थी, अगर वही होना था तो फिर पहले ही कर लेती, चार साल क्यों इतनी मेहनत करी। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। थर्ड अटैम्प्ट की एक्सटेंशन लिस्ट निकली और उसमें मैं सेलेक्टेड थी। तीस लोग यूपीएससी ने और लिए थे, जिसमें से दसवें नंबर पे मेरा नाम था। I became an IDES officer.
वो शाम का वक्त वक्त था जब मैंने लिस्ट देखी थी। मैं इतनी खुश थी, मुझे लगा जैसे मेरा <laughs> बहुत शरीर हल्का हो गया है और मैं ज़मीन से थोड़ी सी ऊपर उठ गई हूँ। इतनी लाइटनेस, इतना हैप्पीनेस, इतना ग्रैटिट्यूड था, एक सिक्योरिटी थी। चार साल से जो सब मेरे पापा को परेशान करते थे कि लड़की का कुछ हो तो नहीं रहा, आपने शादी भी नहीं की, अब आप इसका क्या करोगे, अब इसकी उम्र के लड़के भी नहीं आपको मिलेंगे। तो उनके पास एक जवाब था कि वो बन गई है, उसके पास है अपनी एक कुर्सी जहाँ जाकर वो बैठेगी, कुछ करके दिखाएगी। मीनवाइल फोर्थ अटेम्प्ट का भी रिजल्ट आ गया और मैं उसमें भी सेलेक्ट हुई। आईआईटीएस बनी थी, रिजल्ट और भी अच्छा आने की एक्सपेक्टेशन थी, लेकिन जो भी मिला था उसे भगवान का आशीर्वाद समझकर स्वीकार किया। और ये तो मन में था कि एक और अटेम्प्ट मिलता तो शायद और इम्प्रूव करती, लेकिन फिर लगा कि ज़िंदगी में मेरी माँ ने समझाया कि तुम्हारे पास एक अच्छी प्लेस है सोसाइटी में, एक सिक्योर्ड ऊंचा जॉब है, you should be very happy, very thankful. दोस्तों, उन दिनों जनरल कैटेगरी में चार ही अटैम्प्ट्स होते थे, आज तो छः हैं, लेकिन फिर भी मैं सबको ये सलाह देना चाहूँगी कि अपने अटैम्प्ट्स को बचा के रखें। कहीं बाद में जल्दी जल्दी में देने के चक्कर में या बिना तैयारी के दिए हुए अटैम्प्ट्स रिजल्ट तो नहीं लेके आएंगे। तो अपने कॉन्फिडेंस को बचाए रखने के लिए अपने अटैम्प्ट्स को भी बचा लें और सही एनालिसिस करें। मेरी पूरी जर्नी में एक बात मुझे क्लियर थी कि मैं पास ज़रूर होंगी, क्योंकि मैं इतनी मेहनत कर रही थी। मेहनत का कोई सब्सटीट्यूट नहीं है। अगर आप ये समझें कि कोई शॉर्टकट है सक्सेस के लिए तो नहीं, और कहीं आप ये समझें कि कोचिंग इंस्टीट्यूट्स आपको करवा देंगे तो भी नहीं, करना तो आपको ही है। कहीं ना कहीं UPSC is 90% self study and 10% guidance. तो ये तो बात हुई यूपीएससी की। एक अच्छी जगह मुझे मिल गई, लेकिन स्ट्रगल वो तो ज़िंदगी का इंटेग्रल पार्ट है, वो कैसे ख़त्म हो सकता है। And frustration that is part of the process, तो वो भी अभी ख़त्म नहीं हुआ था। अब मेरी पोस्टिंग हुई NF railway, north east frontier railway, मेरे घर से <laughs> हज़ारों किलोमीटर दूर। मैं घर से इतनी दूर थी, ऐसी जगह पे थी जहाँ कोई मेरा अपना नहीं था। क्या इसी दिन के लिए मैंने इतनी मेहनत करी थी? मैं बस यही सोच रही थी कि अब यहाँ से कैसे निकलूं, लेकिन इतनी जल्दी ट्रांसफ़र का कोई स्कोप नहीं था। पर यहाँ भी कुदरत आई। एक ऐसे ऑफिसर आए रेलवे बोर्ड में जिन्होंने मेरी तकलीफ़ को समझा कि मैं अकेली हूँ, घर से दूर हूँ, कभी ज़रूरत होने पर कोई हेल्प नहीं हो पाती, तो उन्होंने मुझे नॉर्दर्न रेलवे ट्रांसफ़र कर दिया। उसके बाद ज़िंदगी फिर बहुत अच्छी चलने लगी। मेरी शादी हुई, मेरे हस्बैंड भी ias officer हैं। <laughs> शादी में भी अड़चने आई, लेकिन फाइनली जैसा हस्बैंड मैं चाहती थी मुझे मिला। फिर एक प्यारा सा बेबी भी हुआ। लेकिन अब ज़िंदगी फिर उसी रट में आने लगी कि अब क्या, बस जॉब मिल गई, बात ख़त्म हो गई। लेकिन जॉब में मैं पूरी तरह सेटिस्फाइड नहीं थी, क्योंकि गवर्नमेंट सेक्टर में आपको बहुत पेशेंस रखना पड़ता है।
अगर आप कुछ करके दिखाना चाहते हैं तो बहुत लोगों का कॉपरेशन चाहिए, सीनियर्स का अप्रूवल भी चाहिए। तो कहीं ना कहीं मेरी पर्सनालिटी इतनी इंडिपेंडेंट और अलग थी कि मैं बहुत ज़्यादा पेशेंट रख नहीं पाती थी। खैर, अब तो मैं बहुत पेशेंट हो गई हूँ और मैंने अच्छी किताबें और इस पर एक पोइट्री भी लिखी है जिसकी दो लाइनें आपसे शेयर करना चाहूँगी। सपनों के देखने से लेकर उनके पूरा हो जाने तक सब्र रखना होगा। दुनिया से लड़ने से लेकर उसके तेरे सामने सर झुकाने तक सब्र रखना होगा। खुद को समझकर सबको समझाने तक सब्र रखना होगा और खुदा की इबादत से लेकर खुद खुदा हो जाने तक सब्र रखना ही होगा। तो दोस्तों, सब्र रखना मुझे आया लेकिन थोड़ा लेट। जब मैं गवर्नमेंट में बहुत डिसइल्यूजनड हो गई तो एक दिन मैंने ये भी सोचा कि छोड़ती हूँ इस नौकरी को, बहुत हो गया, अपने मन की करते हैं। आज मेरे पास अपनी लाइफ है तो मैं इसे अपने तरीके से अब जीती हूँ। उस दौरान मेरे हस्बैंड मुझे दोबारा बेरसराय लेकर गए, जवाहर बुक डिपो, जहाँ से किताबें लेकर मैं पढ़ा करती थी। उन्होंने मुझे दिखाया कि देखो इतनी मेहनत करके तुम बनी हो, इसे छोड़ने का सोच रही हो। <laughs> तो बस मैंने ये ख्याल बिल्कुल छोड़ दिया, लेकिन ये ख्याल नहीं छोड़ा कि मैं आगे बढ़ती रहूँगी। तो बस उसके बाद से मैंने मेडिटेशन स्टार्ट किया, अपने अंदर जो भी छुपे हुए और कुछ कलाएं थीं उन्हें बाहर निकाला। मुझे ध्यान आया कि मुझे पढ़ना लिखना कितना पसंद है। अपने फर्स्ट अटैम्प्ट में मैं इतनी कॉन्फिडेंट केवल इसलिए थी कि दिन रात मैं पढ़ पाती थी। अपनी उसी एबिलिटी को मैंने फिर से एक्सप्लोर किया और आज मैं एक ऑथर हूँ। मेरी पहली किताब how I became the universe, जिसे कि एक अवार्ड भी मिल चुका है, वो बहुत लोगों के द्वारा बहुत पसंद की जा रही है। और मैं और भी किताबें लिख रही हूँ। मेरा अपना यूट्यूब चैनल द मिला, इसके माध्यम से मैं छोटे-छोटे वीडियोस के ज़रिए मोटिवेट करती हूँ, अपनी पॉजिटिविटी और अपनी जर्नी को शेयर करके लोगों को inspire करने की कोशिश करती हूँ। तो दोस्तों, ये थी मेरी जर्नी। होप आपको अच्छी लगी होगी, आपने भी इससे कुछ सीखा होगा। जो करंट एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए मेरे पास एक यही मैसेज है कि अपने आप को एक सही इवैल्यूएशन में रखें। यूपीएससी एक बहुत अच्छी लाइन है, इसके लिए आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए, लेकिन अपने रियल सेल्फ को भी पहचान लें। जैसे मुझे हमेशा से पता था कि जो भी काम मुझे दिया जाता है मैं उसे करके ही मानती हूँ, उसे ख़त्म करके ही मुझे चैन मिलता है। तो वो बेकरारी अगर आप में है, वो जुनून आप में है, तो यूपीएससी भी आपके लिए है। फिर आप चाहे उसके बारे में ज़्यादा किसी से गाइडेंस ले पाएँ, चाहे सर्कमस्टांसेस आपके फेवर में हो या ना हो, कीप डूइंग। जो लोग ये कहते हैं कि यूपीएससी नहीं हो सकती, वो एक्चुअली यूपीएससी के लिए सिंसियरली प्रिपेयर भी नहीं करते। मेरे साथ इतनी लड़कियां थी जो तैयारी कर रही थी, लेकिन उनमें से किसी का भी नहीं हो पाया, क्योंकि मैंने खुद देखा था कि वो बोलती तो ज़्यादा थी, उनके सपने थे कि हम ऑफिसर बन के क्या करेंगे, बट प्रेजेंट में जो उसके लिए मेहनत की रिक्वायरमेंट थी वो वो पूरा नहीं कर पा रही थी।
तो दोस्तों, मेहनत का कोई सब्सटीट्यूट नहीं है। आपको मेहनत करनी है, अपने पर विश्वास रखना है। समाज क्या बोलता है उसका एक इंसिडेंट मैं यहाँ शेयर कर लेती हूँ। एक बार मैं एक पार्टी में गई अपने सेकंड अटेम्प्ट के बाद, तो वहाँ हमारे एक रिलेटिव हमें मिले। रिलेटिव क्या, मुझसे तो उम्र में कम ही था वो लड़का। मुझे हैंडशेक करते हुए बोलता है, हेलो दी, मुझे पता चला आप सेकंड बार भी फेल हो गए हैं। <laughs> मुझे सुनकर इतना बुरा लगा और मैंने उसे जवाब दिया, हाँ मैं ऐसे पेपर में फेल हुई हूँ जिसके बारे में तुम जैसे सोच भी नहीं सकते। तो दोस्तों, आपको समाज की परवाह नहीं करनी है और स्पेशली लड़कियों को तो मैं ये कहूँगी कि हाँ, आपके चैलेंजेस लड़कों से थोड़े ज़्यादा हो सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं आपसे एक्सपेक्टेशंस ज़्यादा रहती हैं। आपके ऊपर शादी का प्रेशर है, आपके ऊपर कुछ ना करने का भी एक डीमोटिवेटिंग एक एनवायरनमेंट भी रहता है कि ज़रूरत ही क्या है, लड़की होकर इतना क्यों कर रही हो, पहले ही लाइफ बहुत टफ है। तो आपको ये सब सुनना ही नहीं है। आप लड़की नहीं हो, आप शक्ति हो, आपके अंदर पूरा ब्रह्मांड है, आप कुछ भी कर सकते हो। आपको केवल डिसाइड करना है कि क्या रास्ता, कौन सी राह आपके लिए बेस्ट है। हमारे टाइम पे इंटरनेट नहीं था, यूट्यूब भी नहीं था, तो josh talks भी कैसे होता। अगर उस समय ऐसा कुछ होता तो शायद मैं अपने आप को मोटिवेट करके और बेटर रिजल्ट भी दे सकती थी। शायद आखिरी अटेम्प्ट तक ना जाती, शायद उससे पहले ही कुछ करके दिखा पाती। लेकिन आज आपके पास ये है तो you should use such platforms, जैसे कि josh talk है या और भी बहुत हैं जहाँ पर लोग एक्चुअल में आकर अपनी ज़िंदगी की कहानी से इंस्पायर कर सकते हैं। तो मैं यही चाहूँगी कि जो करंट एस्पिरेंट्स हैं वो इस प्लेटफॉर्म का यूज़ करें, सही दिशा में अपने आप को गाइड करें और किसी भी हालात में बस हिम्मत ना हारें। So before ending there is a message from Josh Talks UPSC team जो हो सकता है आपकी प्रिपरेशन में बहुत हेल्प कर सके। So please watch it. Thank you.
Hello aspirants, हम में से बहुतों का सपना है ias officer बनने का, लेकिन ये जर्नी बहुत महँगी है और इसलिए बहुत एस्पिरेंट्स ने हमें रिक्वेस्ट किया कि क्या josh talks aspirants को हेल्प कर सकते हैं फाइनेंशियली उनकी इस जर्नी में। तो इसलिए josh talks ने कांटेक्ट किया KSGIS के खान सर को। शायद खान सर और KSGIS की तो इंट्रोडक्शन देने की ही ज़रूरत नहीं है। देश के सबसे जाने माने और रिस्पेक्टेड इंस्टीट्यूट्स में से है KSG। सृष्टि जैन देशमुख, शायद आपने नाम सुना हो, सर की ही स्टूडेंट रही हैं जिन्होंने 2018 में AIR that is all India rank 5 हासिल की थी। उनके एक और सिलेक्टेड कैंडिडेट शुभम कुमार, जिनका 2022 में ऑल इंडिया रैंक 41 आया था, उन्होंने एक josh talks भी दी है। उनके और बहुत से स्टूडेंट्स ने भी josh talks दी हैं जो कुछ ही टाइम में रिलीज होंगी। तो josh talks ने खान सर से बात की और उन्हें रिक्वेस्ट किया कि क्या वो जोश की फैमिली के लिए एक बहुत ही बड़ी स्कॉलरशिप दे सकते हैं। और मुझे बहुत ही खुशी है हम सब के साथ ये बात शेयर करने की कि खान सर मान गए हैं।
वो जोश की फैमिली के लिए अपने फाउंडेशन कोर्स पे स्कॉलरशिप प्रोवाइड करेंगे, यानी कि वो क्वालिटी की एजुकेशन जिसकी फीस लाखों में जाती थी, अब हम सब अफोर्ड कर पाएंगे। ये हेल्प वैल्यूएबल है सबसे ज़्यादा हम नए एस्पिरेंट्स के लिए, जिन्हें फाउंडेशन कोर्स करना तो है लेकिन लाखों की फीस हम अफोर्ड नहीं कर सकते। Josh Family की ये स्कॉलरशिप पाने के लिए हम नीचे दिए गए गूगल फॉर्म को फिल कर सकते हैं। जब आपको कॉल आए तो प्लीज़ मेंशन करना मत भूलना कि आप Josh Family के पार्ट हैं, ताकि आपको ये स्कॉलरशिप मिल पाए। Josh Talks को बहुत गर्व है कि अब एस्पिरेंट्स को जोश सिर्फ कहानियों से नहीं बल्कि असलियत में फाइनेंशियली सपोर्ट कर पा रहा है। Josh Talks का सपना कभी भी सिर्फ टॉक्स बनाना नहीं था। जोश का मानना है कि हम सब में एक काबिलियत है अपनी ज़िंदगी में कुछ बड़ा हासिल करने की, मगर ज़िंदगी की कुछ परिस्थितियां हमें अपने अंदर के टैलेंट को बाहर नहीं निकालने देती। लेकिन अब कम से कम हमारी फाइनेंशियल स्थिति हमें अपने आईएएस बनने के सपने से रोक नहीं सकती। Josh Talks एक बड़े भाई या बड़ी बहन की तरह हर वक्त हम सबको ज़िंदगी में आगे लेके जाने के प्रयास में लगा रहेगा। आप बस जाके अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए, एक भी दिन ज़ाया ना होने दे, बाकी जोश संभाल लेगा। जय हिंद।